हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Hamza Wasim और आप देख रहे हैं Psx Analysis। अभी जो आज मैं आप लोग के लिए शेयर्स एनालाइज करने के लिए लाया हूं वो है Ptl, Asl और GGl। आप लोगों ने काफ़ी सारे मुझे कमेंट्स किए थे, मगर मेरी आ, मगर जो लोग मेरे वीडियो पे रेगुलरली कमेंट करते हैं मैं उनके ही कमेंट पिक करता हूँ। और अब जो तीन मैं आज स्टॉक्स लाया हूँ, हाँ मैं बिल्कुल मेरी कोशिश होगी कि आप लोगों आप लोगों के जो आप लोग ने भी स्टॉक्स भेजे उनको भी मैं एनालाइज करके दूँ, आ, लेकिन आज यही तीन स्टॉक्स मैं एनालाइज करूँगा। पहले शेयर की हम तरफ चलते हैं, वो है ASL Ayesha steel limited. देखिए आयशा स्टील लिमिटेड की अभी फ़िलहाल बात करें तो इसने अपने एक लो को ब्रेक करा है। ये जो इसने पहले एक वेव का जो इस वेव का जो इसने लो मारा था वो अब इसने ब्रेक कर दिया है। जो लो था सोलह नब्बे का, ये लो अब उसने ब्रेक किया है। अब जो क्लोजिंग दी है वो साढ़े सोलह रुपये पे दी है। तो ये एक इंतहाई नेगेटिव बात है। और हम इसका जो ट्रेंड है वो भी डाउन ट्रेंड ही है। इसका ट्रेंड अभी फिलहाल अभी डाउन ट्रेंड चल रहा है। और अगर हम इसकी सपोर्ट्स की बात करें कहाँ पे एक अच्छी बाय बन सकती है, देखिए पंद्रह रुपये, अगर पंद्रह रुपये का ये लेवल टेस्ट करने आता है तो पंद्रह रुपये का लेवल बहुत अच्छा लेवल है बाइंग के लिए। हो सकता है करने भी आए, जैसे हम देख रहे हैं मार्केट के अंदर प्रेशर, हो सकता है ये आए। इसका जो पहला अभी फ़िलहाल जो लोग इंट्राडे करते हैं उनको लिए उनके लिए जो सबसे पहली सपोर्ट लेवल है वो है वो है सोलह रुपये दस पैसे। ये एक है आ, एक अच्छी सपोर्ट लेवल है सोलह रुपये दस पैसे। हो सकता है उधर से हम लोग को आए एक थोड़ा सा अप मूव। अच्छा सबसे पहले देखिए ये लोअर लोज बना रही है प्राइस, लेकिन R S I high high बना रही है। ये एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस आरएसआई की ASL में मौजूद है। तो ये जब अब अब ये जब अगली बार कंसोलिडेशन फेज में आएगा, हो सकता है वो हो सकता है सोलह रुपये दस पैसे पे ये कंसोलिडेशन फेज में आ जाए, तो फिर हम इसमें एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। फिलहाल ASL के अंदर कोई अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी मुझे नज़र नहीं आ रही। ASL के अलावा जो हमारा नेक्स्ट शेयर था PTL Pakistan Panther tyres. Panther tyres अभी इस वक्त बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आज इसने नेगेटिव में क्लोजिंग दी, हाई उससे काफ़ी लगाया था। आज हम लोग को इसमें भी सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, इन्वर्टेड हैमर कैंडल देखने को मिली हम लोगों को PTL में, पैंथर टायर्स में हम लोगों को इसमें काफ़ी सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है। मगर हम देख सकते हैं प्राइस आ चुकी है अपना डबल बॉटम लगाने, प्राइस आ चुकी है अपना डबल बॉटम लगाने। अगर ये forty two rupees forty one fifty rupees पे आते, फोर्टी वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे या फोर्टी टू रुपीज़, एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। इसके अंदर आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग आरएसआई डाइवर्जेंस मौजूद है, ये स्ट्रॉन्ग आरएसआई डाइवर्जेंस मौजूद है। मगर चलिए मैं इसका आपको एमएसीडी की कॉल दिखाता हूँ।
एमएसीडी भी हमें बाय कॉल शो कर रहा है। मगर एक बात जो इसमें आप लोग को ध्यान रखने की ये है कि आपका स्टॉप लॉस यही होना चाहिए, इस जो इसकी क्लोजिंग है 42.07 के नीचे नहीं आनी चाहिए। अगर आती है तो हम इसे और डिप पे देखेंगे, इसका मतलब ये होगा कि ये अपने लो को ब्रेक कर रहा है और हो सकेगा कि मज़ीद और करेक्शन की तरफ जाए। तो ये वैसे भी अपने 52 वीक लो के पास आ चुका है, ये भी एक अच्छे रेट पे मिल रहा है और हमने देखा इस पर भी एक ह्यूज करेक्शन देखने को मिली। आप आ, तो अब ये है कि अगर कोई इसमें बाय करता है, ये शेयर खासकर इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए ही है, इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए आपको एक अच्छा रिटर्न भी दे सकती है। लेकिन फ़िलहाल अभी इसकी जो एक मेजर सपोर्ट है वो है फोर्टी टू रुपीज़ की। अगर ये इधर डबल बॉटम लगाता है और एक अच्छा हम लोगों को बाउंस बैक दिखाता है, यहाँ डबल बॉटम लगाने के बाद एक अच्छा बाउंस बैक लगाता है, तो हम एक बाइंग अपॉर्चुनिटी का बीच में सोच सकते हैं। फ़िलहाल अगर हम कोई भी स्टॉक बाय करेंगे हमें स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट में हम देख सकते हैं सेलिंग प्रेशर बहुत ज़्यादा मौजूद है। ओवरऑल जो थर्सडे की क्लोजिंग रही है आज की, वो प्रीवियस डे के वॉल्यूम से भी काफ़ी ज़्यादा रही है। I guess ये आ, हाँ ये काफ़ी ज़्यादा आ जा रही है, मतलब सेलिंग इसमें काफ़ी मौजूद है। तो अब आप लोगों ने इसमें यही कोशिश करनी चाहिए कि डिप पे अगर बाई करेंगे तो आपने इसमें स्टॉपर का इस्तेमाल लाजमी करना है। चलिए अब हम नेक्स्ट शेयर की तरफ चलते हैं, डबल जी एल। इसकी काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी डबल जी एल की, काफ़ी कमेंट्स डबल जी एल के बारे में ही कह रहे थे। डबल जी एल की जब मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी I guess, तो उसमें मैंने कहा था जब उस वक्त सत्ताईस रुपये पे मौजूद था, सम कुछ इसी पे ही मौजूद था, इतने ही रेट पे अट्ठाईस पे शायद, तो मैंने कहा था ये एक पैंतीस रुपये तक की मूव दिखा सकता है। अगर अब हम इसमें देखें तो अगर जो लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं, खासकर उसकी देखी थी, उन्हें मैंने बताया था कि ये बनाने जा रहा, ये हेड एंड शोल्डर बनाने आ सकता है, तो ये थर्टी फाइव रुपीज़ तक का इसका टारगेट रहेगा। और अब हमने देखा इसने काइंड ऑफ हम कह तो सकते हैं कि इसने अब अपना राइट शोल्डर कंप्लीट कर लिया है, राइट शोल्डर कंप्लीट कर लिया है। अगर हम इसकी बात करें, इसकी इसने जो हम लोग को काफ़ी अच्छी अप मूव दिखाई थी, इसमें एक इवनिंग स्टार पैटर्न रिकग्नाइज हुआ था। इवनिंग स्टार पैटर्न यही होता है कि एक अप ट्रेंड के यूजुअली हमें इवनिंग स्टार पैटर्न एक अप ट्रेंड के टॉप पे देखने को मिलता है और यूजुअली उसके बाद एक रिवर्सल ये हम लोगों को शो करता ही है। तो जिस दिन हम लोग को ये डॉजी देखने को मिली उसी दिन हमें काफ़ी हद तक यही अंदाज़ा हो गया था कि प्राइस अगर इसके लो के नीचे बंद हुई तो इसमें हम लोग को एंट्री नहीं लेनी।
और मैंने लोगों को मना भी किया था डबल जीएल से अवॉइड करें, लेकिन फिर वो लोग ले लेते हैं, फिर बाद में मुझे कहते हैं अब मैंने हम लोग ने बाय कर लिया था, हमें लगा कि है ना ये अप मूव शो करेगा, फिर मुझे मैसेजेस कर रहे होते हैं। इसी तरीके से और भी शेयर्स हैं, जैसे मैंने ए एन एल बेचने का बोला था साढ़े अट्ठारह रुपये से ऊपर, उन्होंने नहीं बेचा, उन्होंने बल्कि बाई किया, साढ़े अट्ठारह से ऊपर बाई किया। जब मैंने सेलिंग कॉल दी उन्होंने बाई किया और फिर मुझे कहने लग गए कि आ, आप बताएं अब हम क्या करें। अगर फिर आपने मेरा मकसद ये कि बाइंग के बाद आप नहीं पूछते, जब हाँ, जब आप कोई मुसीबत में आ जाते हैं। आज अगर हम इसकी मूवमेंट देखें तो आज ही हमें सपोर्ट लेता हुआ नज़र आया है, इसने आज हमें सपोर्ट लेती हुई ये हम लोग को नज़र आया है। और अगर कोशिश करें, आ, इसका जो पहला रेजिस्टेंस एरिया वो थर्टी थ्री रुपीज़ थर्टी पैसे है, इधर कोशिश करें इधर अपना माल बेचे, ये एक है हाई साइड पे बेच दे अपना माल, लो साइड पे फिर मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता आ, तो फिर आप उसे वापसी, अगर कोई तेज़ी होनी हुई तो आप पहले से बैठ जाए, कोई इसमें मसला नहीं है, या कोई और शेयर ढूंढ ले, सिर्फ एक शेयर तो नहीं है ना। आज इसकी ओवरऑल बात करें आ, तो आज इसमें थर्टी मिलियन का वॉल्यूम आया, जो कि प्रीवियस डे के वॉल्यूम से भी ज़्यादा था, और सेलिंग उसमें हम लोग को बहुत देखने को मिली। हम ये देख पा रहे हैं कि इसमें सेलिंग बहुत मौजूद है। तो अभी आप अभी अगर ये आ, इस लेवल को कल ब्रेक कर देता है थर्टी टू रुपीज़ नाइनटीन पैसे, तो फिर ये नेक्स्ट हम लोग को थर्टी रुपीज़ सेवेंटी और फिफ्टी पैसे की तरफ मूव करते हुए दिखाई दे सकता है। ये हमारा नेक्स्ट मूव इसकी रह सकती है। तो अब ये जिन्होंने डबल जीएल लिया हुआ है, चले इसका मैं फिफ्टीन मिनट्स का इंट्रा डे का भी चेक कर लेता हूँ, इसकी चार्ट इसकी क्लोजिंग कैसी आई है। देखिए आखिरी की क्लोजिंग्स काफ़ी बेहतर देखने को मिल रही है काइंड ऑफ, लेकिन इसने अपना हाई को भी ब्रेक नहीं किया, ना ही लो को ब्रेक किया है। अगर आपको थर्टी थ्री रुपीज़ थर्टी पैसे पे मौका मिलता है तो बेचे, मैं तो कह रहा हूँ हाई साइड पे आप इसे बेचे, और क्योंकि और लो साइड पे चाहे तो बाय करें, लेकिन अभी फ़िलहाल मुझे ये डाउन ट्रेंड में नज़र आ रहा है। फ़िलहाल अगर इसे सपोर्ट लेनी हुई तो ये अभी अपनी करंट सपोर्ट से ही लेगा या फिर थर्टी रुपीज़ सेवेंटी पैसे से लेगा। तो अभी आपको, आपके लिए जो स्टॉप लॉस एक तरीके से आप कह सकते हैं वो क्लोजिंग, देखिए मैं बात कर रहा हूँ क्लोजिंग की, क्लोजिंग थर्टी टू रुपीज़ नाइनटीन पैसे के नीचे नहीं आनी चाहिए, थर्टी टू के नीचे नहीं आनी चाहिए। ये क्लोजिंग आपकी बात कर रहा हूँ तो ये और नेगेटिव हो सकता है। डबल जी एल में यह है कि एहतियात से काम करना चाहिए। फ़िलहाल ही बहुत जो स्टॉक्स बहुत बढ़ गए हैं उनसे अवॉइड करें, और जो स्टॉक्स अभी तक चले नहीं हैं उनमें कोशिश करें कि अब आ जाए। वैसे तो ज़्यादातर अब तो मेरे हिसाब से हर कोई स्टॉक चल चुका है। तो अब ये है कि अब आप प्रॉफिट टेकिंग करें, मार्केट ने आपको प्रॉफिट टेकिंग का बिल्कुल मौका दिया और एक कंसोलिडेशन फेज में भी आई थी, लेकिन आप लोगों ने शायद बहुत ही कम वो लोग हैं जिन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की। हमने बहुत बहुत बार अपनी वीडियोस में आप लोगों को कहा कि आप लोग प्रॉफिट बुकिंग जारी रखें।
चले अभी तो यही है कि हाई साइड पे से बेचे माल, फिर जब लो साइड पे अगर ये मिलता है तो फिर बाई कर लीजिएगा आप लोग। या मैं तो कहता हूँ अभी तो फ़िलहाल इसे अवॉइड करें, जब तक ये कोई कंसोलिडेशन फेज़ नहीं बना लेता, कोई एक्यूमुलेशन एरिया नहीं बना लेता, हमें इसमें नहीं घुसना चाहिए। ये एक रिस्की ट्रेड हो जाएगी। क्या जो, लेकिन यह है कि होते भी वॉलेटाइल शेयर्स हैं, इन शेयर्स के अंदर हम इंट्राडे इंट्राडे ट्रेडिंग इजीली कर सकते हैं। तो इनमें एक तो वॉल्यूम भी ज़्यादा होता है और वॉलेटाइल शेयर्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। चले फिर इसी के साथ आज की वीडियो आ, मैं कंप्लीट करता हूँ और होपफुली आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट कर दीजिए कि अगली मेरी वीडियो कौन से शेयर्स के ऊपर होनी चाहिए। आज तो नहीं, मेरी कोशिश है कल परसों में इंशाल्लाह बना दूँ वीडियो। Thank you.